गाइस, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक प्रॉब्लम जो एक हर जेएस डेवलपर को, चाहे वो फ्रंट एंड हो या बैक एंड हो, उसे फेस करना पड़ता है जब भी वो node js यूज़ करता है। जैसा कि आपने मेरी स्क्रीन पे देखा होगा कि मैं React JS ऐप क्रिएट करने वाला हूँ npx command से, और मुझे एरर मिलता है कि आपका जो node js का वर्जन है वो काफ़ी पुराना है, आप 14 वाला वर्जन यूज़ करो या उससे हायर वर्जन यूज़ करो, then ये क्रिएट होगा। और इसी तरह से हमें काफ़ी चैलेंजेस आते हैं या प्रॉब्लम आती है अपने जो पुराने वर्जन होते, पुराने वर्जन में क्रिएट किए होते हैं प्रोजेक्ट, उनको बिल्ड क्रिएट करने के लिए या उनको चलाने के लिए। मान लो आपके पास एक क्लाइंट आता है या मान लो आप ऑफिस में जॉब कर रहे हैं और आपको असाइन होता है एक ओल्ड प्रोजेक्ट, और आपके सिस्टम पे या तो पुराना node js का वर्जन है जो काफ़ी ही बैकवर्ड है या वो काफ़ी लेटेस्ट है, और आप फेस करते हैं कि वो डिपेंडेंसी है उससे मैच नहीं करती और अब कुछ मॉड्यूल हैं जो वहाँ पे क्रैश कर रहे हैं। तो उस केसेस में आपको या तो डाउनग्रेड करना पड़ता है आपका node js का वर्जन, या फिर आपको वो प्रोजेक्ट माइग्रेट करना पड़ेगा। माइग्रेट करना एक अपने आप में चैलेंज है, बहुत फिक्सेस करने पड़ सकते हैं और आपकी फंक्शनैलिटी भी एग्जिस्टिंग इम्पैक्ट कर सकती है। तो यहाँ पे एक ही सोल्यूशन बचता है कि हमें अपना वर्जन उसके कंपैटिबल बनाना चाहिए। तो यहाँ पे अगर सिंपल इंस्टॉलेशन की बात की जाए तो हम सिस्टम में node js को अनइंस्टॉल या इंस्टॉल कर सकते हैं। बट मान लो आपके पास दो प्रोजेक्ट असाइन हो गए आपको सिंगल टाइम में, और उस केसेस में आप अगर इंस्टॉलेशन और इंस्टॉलेशन में ही फंसे रहोगे तो कितना बड़ा आपका टाइम है जो वो जा सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक सोल्यूशन निकल के आता है VirtualenvironmentCreate करने का, कि node js के VirtualenvironmentCreate की जाए अपने सिस्टम पे और इजीली उन्हें स्विच करके हम डिपेंडेंसी चेक करके कि कौन से प्रोजेक्ट की कैसी है, तो वैसे ही वर्जन आप अपने सिस्टम पे इंस्टॉल कर सकते हैं। मल्टीपल, जैसे कि 10 है, 12 है, 14 है, 16 है, 17 है, multiple version आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं node js के, और बेसिस ऑन the जो आपका प्रोजेक्ट है उसके बेसिस पे आप उसे स्विच करके इजीली रन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास निकल के आता है एक लाइब्रेरी या पैकेज कह लो या जो सोल्यूशन कह लो, जो भी कह लो, nodeenv एक पैकेज है वो आपको मिलता है। यहाँ पे जो ये बेस है वो पाइथन की लाइब्रेरी है, एक Virtualenvironment उसके ऊपर बेस्ड है और रैपर बना रखा है नोड वालों ने। और यहाँ पे जो इसलिए नोड के पाइथन के ऊपर बेस है तो हमारे सिस्टम पे जो रिक्वायरमेंट है वो पाइथन की भी है, आपको पाइथन इंस्टॉल करनी पड़ेगी। और ये भी जो इन्होंने स्टेप दे रखे हैं, ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आपको इजीली मिल जाएगा। आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं और एटलीस्ट ये पैकेज अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करना है।
ईजिली। ये ईजिली हो जाएगा। अगर आपको इश्यू आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मेल भी करते हैं me at the rate Ravinder Negi dot com पे। और इसके साथ फ्रेंड्स आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा जो कि आपके लिए काफ़ी कमाल हो सकती है। मैंने अपनी एक वेबसाइट बनाई है रविंदर Negi डॉट कॉम, आप यहाँ पे जाइए और अगर आपको कोई क्वेश्चन है आपके, चाहे वो कैरियर रिलेटेड है, वेब डेवलपमेंट रिलेटेड है, कौन सी चीज़ आपको सीखनी है, कौन सी नहीं सीखनी है, कुछ भी आपको डिस्कस करना है तो मैं यहाँ पे मैसेंजर में अवेलेबल रहूँगा। मैं फुल टाइम तो आ, की गारंटी नहीं देता कि फुल टाइम मैं 24 आवर्स यहाँ पे अवेलेबल रहूँगा, but most of the time मैं यहाँ पे अवेलेबल रहूँगा। आप मेरे साथ सीधा चैट भी कर सकते हैं। तो ये था एक न्यूज़ आपके लिए। I hope कि ये आपके लिए रियली हेल्पफुल रहेगी। और then comment और मुझे जो मेल करने का प्रोसेस है वो तो जारी है, आप उसे कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक और शेयर फ्रेंड्स ज़रूर कीजिए करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे और मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाता रहूँगा और जल्दी जल्दी वीडियो बनाता रहूँ। तो आगे बात करते हैं, जब ये आप प्रोसेस कर लेंगे उसके बाद आपको क्या चीज़ करनी है, आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो Nodeenv है वो इंस्टॉल हो चुका है। वो कैसे होगा, Nodeenv लिखना है आपको, डबल डैश लगाना है यानी कि हाइफन वर्जन लिखना है और then enter press करना है। और जैसे इसने वर्जन बता दिया तो आज इससे आपको पता लग जाएगा कि Nodeenv आपके सिस्टम पे इंस्टॉल हो चुका है। वापस चलते हैं डॉक्यूमेंटेशन में और यहाँ पे हमें इस वाली कमांड से फिर स्टार्ट करना है। जब ये ऊपर वाला प्रोसेस हो जाएगा हमें इस कमांड से करना है स्टार्ट, Nodeenv लिखना है और क्रिएट environment करना है। क्रिएट environment से पहले नीचे एक कमांड है Nodeenv list की, हम इसे चलाते हैं। क्यों चलानी है उसका एक रीजन है Nodeenv, क्योंकि हमें पता करना है कि कौन-कौन से वर्जन है या लेटेस्ट वर्जन कौन सा है Nodeenv का। तो मैं डबल डैश लगाऊंगा, सारी कमांड डबल डैश से ही चलती है, एंटर मारूंगा और यहाँ पे सारे लिस्ट हो जाएंगे node js के अब तक के वर्जन। और जो सबसे ऊपर वाला वर्जन निकल के आता है वो 17.3 है। तो इसको मैं यूज करूंगा या मुझे क्रिएट करना है तो मैं क्या करूंगा, तो सबसे पहले जो बेस्ट अप्रोच है वो ये है कि आप एक डायरेक्टरी बना लें या फोल्डर बना लें, चाहे आप विंडो यूज़ कर रहे हैं चाहे लिनक्स या मैक, एक डायरेक्टरी या एक फोल्डर ज़रूर बनाएं env नाम से और देन उसके अंदर आप यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। बट मैंने भी इसको आगे फर्दर सब कैटेगराइज किया है नोड और पाइथन में, क्योंकि मैं पाइथन का भी VirtualenvironmentNodejs यूज़ करता रहता हूँ। तो नोड पे मैं गया, नोड में मैंने 10 ऑलरेडी इंस्टॉल किया है, तो नोड में मैं एक और वर्जन क्रिएट करना चाहता हूँ। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे cd और इस वाले फोल्डर में जाता हूँ नोड, और देन यहाँ पे गया तो मैं अब पहुँच गया हूँ इस फोल्डर में और मैंने मेक श्योर भी कर लिया है। और देन मैं यहाँ पे लिखता हूँ Nodeenv, Nodeenv और यहाँ पे डबल डैश और मुझे लिखना है नोड इक्वल टू कौन सा वर्जन क्रिएट करना है 17.3.0 और कहाँ करना है, यानी कि कौन सा फोल्डर उसके लिए क्रिएट हो। तो मैं सेम वर्जन से बना लूँ ताकि इजीली आइडेंटिफाई कर सकूँ कि ये कौन सा वाला वर्जन इंस्टॉल हुआ है। और जैसे इसे करता हूँ प्रेस एंटर तो ये इंस्टॉल होने लगेगा और कुछ ही मिनट में ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये हो चुका है इंस्टॉल और हम देखते हैं कि फोल्डर बना कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप फोल्डर बन चुका है 17.3 का और यहाँ पे कुछ और फोल्डर बने हैं। तो इतना हमारा काम हो गया। और अब हमें चेक करना है node js का वर्जन। पहले मैं एक कमांड चलाता हूँ node double dash and version, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मेरे सिस्टम का पहले वाला जो प्री डिफाइंड इंस्टॉल्ड या प्री इंस्टॉल्ड वर्जन है वो 12.15 है और मुझे यूज़ करना है 17.3। तो कैसे करूँगा, तो इसके लिए एक छोटी सी कमांड है कि कैसे node js के वर्जन को हम यूज़ करेंगे। तो पहले क्या लिखना पड़ेगा, डॉट, और जैसे कि जो आपका जो वर्जन था वो 17.3 था, उसके अंदर हमारे पास एक फोल्डर है बिन, और यहाँ पे आपको एक्टिवेट लिखना होगा। और जैसे ही आप इसको एंटर करते हैं तो ये जो वर्जन है आपके लिए एक्टिवेट हो चुका है। और देन आप इसका वर्जन भी देख लेते हैं कि इसका वर्जन क्या है, डबल डैश के साथ वर्जन कमांड, और देन ये आपको वर्जन दिखाएगा कि इसका वर्जन कितना है, 17.3। तो ये काम हमारा हो चुका है, हमारा node js का वर्जन एक्टिवेट हो चुका है। और इसको अगर फ्रेंड्स आपको दोबारा बैक जाना हो तो कैसे जाओगे, इसके लिए भी एक डीएक्टिवेट कमांड है। डीएक्टिवेट कमांड के लिए आपको लिखना पड़ेगा डी एक्टिवेट और अंडरस्कोर और नोड लिखोगे और देन एंटर करोगे तो एक डीएक्टिवेट हो जाएगा और आप नॉर्मल जो जहाँ पे थे वहाँ पे आ जाओगे। तो अगेन मैं इसको एक्टिवेट करूँगा क्योंकि मुझे एक ऐप रन करनी है, तो एक्टिवेट कर लिया, 17 वर्जन हो गया। अब मैं वापस चलता हूँ वहाँ पे जहाँ पे मुझे ऐप क्रिएट करनी थी, वो वाली ऐप जहाँ पे मुझे एरर आई थी। तो यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ सी डी और यहाँ पे ड्रैग करता हूँ इस फोल्डर को, एंटर, और एल एस ए करके देखता हूँ कि क्या है। डेमो ऐप का एक फोल्डर ऑलरेडी उसके अंदर बना हुआ है। तो मैं क्रिएट करता हूँ N P X command create react app और देन मैं एक ऐप और बना लेता हूँ जिसका नाम मैं रख लेता हूँ demo hyphen app hyphen web, और ये ऐप मैंने बनाई और एंटर करता हूँ तो ये ऐप मेरी बननी स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो चलने लग गया है। और वापस चलते हैं इस फोल्डर में, इसके अंदर देखते हैं फोल्डर बना कि नहीं।
यस राइट, ये बनने लग गया है, यानी कि एप्लीकेशन मेरी बनने लगी है। ये चलता रहेगा प्रोसेस। आई होप कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी और आप ऐसी प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं E N V, nodeenv package के थ्रू। और आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है इसके रिगार्डिंग तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और मेरी वेबसाइट पे जाके आप तो मैसेज कर ही सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी, हेल्पफुल लगेगी। अगर आपको ये ज़रूर हेल्पफुल लगी है फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक और कमेंट तो ज़रूर कीजिएगा। मिलता हूँ आपको नई वीडियो के साथ। Thank you so much, till then keep learning.